ह्रीं श्रीं क्लीं ऐं अरं वं वं हं सं तं पं वं वं मं मं हं हं सं सं तं तं पं पं झं झं झिं झिं शीं शीं द्रां द्रां ध्रीं ध्रीं द्रावे द्रावे नमो रते भगवते श्रीमते। ओम ह्रीं क्रोमं पापम खंडय खंडय जहि जहि दह दह पच पच पाचय पाचय। ओम नमो अरम झं झिं श्रीं हं स ज व ह व प ह छाम छीं छूं छे छो छम छ श्रीं राम ह्रीं ह्रूं ह्रीं रोम रम र द्राम द्रीं द्रावे द्रावे नमो अरते भगवते श्रीमते। ठ ठ अस्माकं संत श्रोमणी आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि रास संघस्य श्रीमान ललित कुमार जी, राहुल जी, राजीव जी, राकेश जी, अरहम आव्या अयांश अविश रियांश समस्त दमोह निवासी सब सराफ परिवार श्रीमान अशोक कुमार जी, अजय कुमार जी, अनिल कुमार जी, अंकित शशांक आकाश यश एलिश विराज संविद अथर्व समस्त शाह परिवार दुर्ग निवासी समस्त परिवारस्य श्रीमान प्रकाश चंद जी, अमित कुमार जी, रजनी जी जी, आर्जव जी, आराध्या अतुल मनीषा जी, एकत्व आकर्षण समस्त जैन परिवार संगम नगर संगम नगर इंदौर निवासी समस्त परिवारस्य श्रीमान राकेश जी शराफ दमोह निवासी समस्त परिवारस्य श्रीमान राजेंद्र जी जैन, योगेश जी जैन समस्त परिवारस्य श्रीमान प्रवीण जी जैन, नीरज जी जैन समस्त परिवारस्य सकल दिगंबर जैन समाज सिरपुरस्य श्रीरस्तु वृद्धिरस्तु तुष्टिरस्तु पुष्टिरस्तु शांतिरस्तु कांतिरस्तु कल्याणमस्तु स्वाहा। समस्त शांति धारा करता अभिषेक करता परिवारस्य कार्य सिद्ध्यर्थ सर्व विघ्न निवारणार्थ श्रीमद् भगवत अरत सर्वज्ञ परमेष्टि परम पवित्राय नमो नमः। समस्त अभिषेक शांति धारा करता परिवारस्य श्री शांति भट्टारक।
हर परिस्थिति में व्यक्ति के लिए एक ही बात सोचना चाहिए कि मैं कौन हूँ। जब यह बोध हो जाता है कि मैं कौन हूँ, मैं जीव हूँ और मैं एक शुद्ध आत्मा हूँ, शरीर नहीं हूँ। जीव में दो चीज़ें होती हैं, एक देह होती है और एक आत्मा होती है। कोई भी जीव, संसारी जीव जितने भी होते हैं वो शरीर सहित चैतन्य आत्मा है और उन चैतन्य आत्मा में चैतन्य का अनुभव करना हमारे सबके परम लक्ष्य में होता है, क्योंकि आज तक किसी व्यक्ति ने हर चीज़ का अनुभव किया है, हर चीज़ का साथ लिया है, लेकिन अगर चैतन्य का अनुभव नहीं किया है तो सिर्फ अपने निज चेतना का अनुभव नहीं किया। और उस चेतना में हमारे पास दो चीज़ें सामने हैं। कल भी मैंने आपको बताया था, उपयोग के साथ में दर्शन उपयोग, ज्ञान उपयोग। ज्ञान चेतना, कर्म चेतना, कर्म फल चेतना, तीन प्रकार की चेतनाएं होती हैं। हर व्यक्ति चेतना के लिए कर्म चेतना अर्थात जो कर्म करता है वह कर्म निरंतर करता चला जाता है, उसका अनुभव भी करता है। लेकिन कुछ लोग कर्म नहीं कर पाते हैं, सिर्फ कर्म का फल भोगते हैं। और ज्ञान चेतना वाले वो होते हैं जो सिद्धत्व को प्राप्त करने के बिल्कुल निकट हैं, उनके लिए ही पानाति मदिक्कंता, जो प्राणों से अतिक्रांत हो चुके हैं, वही ज्ञान चेतना का अनुभव करते हैं और ज्ञान चेतनामय होते हैं। लेकिन कुछ लोगों ने ज्ञान चेतना के लिए चौथे गुण स्थान में मान करके एक बहुत बड़ी भूल की है। असंयमी को ज्ञान चेतना मानने की बात सोच करके भी आप लोगों के लिए ये बात चिंतन में लाना पड़ेगी। यदि असंयमी को ज्ञान चेतना हो जाती है और ज्ञान चेतना का प्रकटीकरण हो जाता है तो हम यह कह सकते हैं कि ज्ञान चेतना उनकी निश्चित तौर पर अभी भ्रमित है, क्योंकि उनके लिए चौथे गुण स्थान में ज्ञान चेतना का एक आभास हो सकता है, सम्यक दृष्टि की एक श्रद्धा बनती है, और जिस श्रद्धा का परिणाम सामने ये आता है कि वह एक बात तय कर लेता है कि मेरे ज्ञानमय, मेरी आत्मा ज्ञानमय है, शरीर जड़ है और शरीर मेरा नहीं है, मैं शरीर का नहीं हूँ। ये श्रद्धा तो बन जाती है, लेकिन इस श्रद्धा पर अभी आचरण नहीं हो पाता है। भयों से लोग कहते हैं कि सम्यक दृष्टि सात भयों से मुक्त होते हैं, परंतु हम एक बात आपसे ये कह देना चाहते हैं कि जहाँ नौवें गुणस्थान तक भय कसाय है, भय विद्यमान है, वहाँ पर अपने लिए विचार करना पड़ेगा कि ये भय कैसे छूट सकता है। परंतु अब हमारे सामने ये बात आती है कि भय तो छोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन सात भयों से मुक्त नहीं हो पाते हैं। तो सबसे पहले नंबर की बात ये होती है कि भय से मुक्त होने के लिए व्यक्ति को क्या करना पड़ेगा। तो अनंतानुबंधी के साथ होने वाला भय, अप्रत्याख्यान के साथ होने वाला भय, प्रत्याख्यान के साथ होने वाला भय, संज्वलन के साथ होने वाला भय, भय की एक रूपरेखा बनती है। और यह भय जो होता है निश्चित तौर पर अभय की ओर ले जाने वाला होता है।